Dear students, welcome in EPOV Academy. अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास इलेवेंथ का first chapter, that is some basic concepts of chemistry. तो सबसे पहले हम लोग डिफाइन करेंगे what is chemistry. तो केमिस्ट्री क्या है? It is a branch of science. अभी तक आप लोग साइंस पढ़ रहे थे तो साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो, अब वो डिवाइड हो गया है। तो यानी कि chemistry is a branch of science, जिसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे? मैटर्स का कंपोजिशन, ठीक है, मैटर्स, डिफरेंट मैटर्स है, उनमें क्या कंपोजिशन है, यानी कि उसमें क्या प्रेजेंट है, एटम्स, मॉलिक्यूल्स, आयंस, ठीक है, उनके स्ट्रक्चर्स, मैटर्स के स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, मैटर्स की प्रॉपर्टीज़ जैसे कि फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी, इसी तरीके से electrical, magnetic property, optical properties, ये सब डिस्कस करेंगे, ठीक है, केमिस्ट्री में डिस्कस करते हैं। और हम लोग लास्ट में जो मैटर्स हैं, डिफरेंट मैटर्स हैं, वो कैसे आपस में इंटरेक्ट करते हैं, matter basically solid, liquid and gas, और वो आपस में कैसे इंटरेक्ट करेंगे, वो कैसा बिहेव करेंगे और हमको रिजल्ट क्या मिलेगा, ये सब आता है अंडर the chemistry. यानी कि after studying chemistry you get all these answers, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग chemistry means study of atom, study of molecules या आयंस, तो ये सब क्या है? They are microscopic particles, ठीक है, यानी कि हम ये इजीली देख नहीं सकते आंखों से, इसके लिए कोई सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट यूज करना पड़ेगा हम लोगों को इनको ऑब्जर्व करने के लिए। तो अगर मैं बोलूँ आपको, क्या आप किसी मैटर, कोई मैटर है उसमें कोई गिवन मास है, तो क्या आप उसमें बता सकते हैं कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, या आप देख सकते हैं डायरेक्टली? नहीं। तो यानी कि ये सब पॉसिबल कब हुआ? जब केमिस्ट्री की स्टडी हुई। धीरे धीरे, ये बहुत ही लॉन्ग प्रोसीजर है, केमिस्ट्री की जो स्टडी हुई बहुत सालों से हो रही है और इसमें स्टडी की गई और बहुत से ऐसे फैक्ट्स बताए गए, लॉज बताए गए, जिसको हम लोग अपने स्टडी करने के बाद हम उस, उसको यूज़ कर सकते हैं फॉर our other observations, ठीक है। जैसे कि कोई मैटर है, अगर आप उसकी प्रॉपर्टी समझ लें, प्रॉपर्टी अगर पता चल गई, केमिकल प्रॉपर्टी जैसे सपोज हमको पता चल गई है, तो उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं for the synthesis of other material. तो ये एक एडवांटेज हो गया, एडवांटेज ऑफ यूजिंग केमिस्ट्री। तो जो केमिस्ट्री है वो हम लोग देखते हैं अपनी डेली लाइफ में, चारों ओर देखेंगे जो भी चीज़ है वो केमिकल से बनी हुई है, in the form of chemical, जैसे कि सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है। तो मेन जो है केमिस्ट्री, यानी कि हमारी बॉडी में भी केमिकल रिएक्शन चल रहे हैं, जितने भी बॉडी में रिएक्शंस होते हैं वो सब केमिकल रिएक्शन होते हैं, बायोलॉजिकल केमिकल रिएक्शंस होते हैं, उन सब में आप देखोगे, ठीक है, रोल ऑफ केमिस्ट्री, ठीक है। तो जैसे भी मैंने बोला, अगर मैंने बोला 20 ग्राम ऑफ गोल्ड, 20 ग्राम ऑफ गोल्ड है आपके पास, उसमें मैंने पूछा कि कितने एटम्स हैं इसमें, या कितने मॉलिक्यूल्स हैं, तो आप इजीली नहीं बता पाओगे, एटम्स ऑफ गोल्ड नहीं बता पाओगे। लेकिन केमिस्ट्री ने इतना हम लोगों को बेनिफिट दे दिया है, एडवांटेज दे दिया है कि हम लोग उसमें बता सकते हैं easily by using some laws, rules, regulations. वो सब हम लोग पढ़ेंगे in some basic concepts of chemistry, that is the class 11th first chapter. Chemistry पूरी तरीके से एक्सपेरिमेंटल बेस्ड होती है। लैब में जो भी एक्सपेरिमेंट किया जाता है उसमें ऑब्जर्वेशन हम लोग लिखते हैं in the form of laws, in the form of rules. फिर उन रूल्स और लॉज को यूज करते हैं for other observation, for other synthesis of material. तो यहाँ पे लैब में जो भी एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, यानी कि मेजरमेंट किया जा रहा है, तो मेजरमेंट में हम लोग जनरली टू टर्म्स यूज़ करते हैं। एक होता है accuracy and second is called precise. तो यानी कि जो भी एक्सपेरिमेंट होना चाहिए वो एक्यूरेट होना चाहिए और प्रिसाइज भी होना चाहिए, तब जो हमारा एक्सपेरिमेंट है वो सक्सेसफुल कहलाएगा। तो एक्यूरेसी और प्रिसीजन को समझने के लिए एक हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे एक गोल्ड कॉइन लिया है जिसका एक्चुअल मास है 10.10216 ग्राम, और यहाँ पे थ्री स्टूडेंट सिलेक्ट किए फॉर this, ठीक है। तो student A, B and C, इनको बोला गया आप फोर टाइम्स एक्सपेरिमेंट करिए और रिजल्ट्स बताइए हमको। तो स्टूडेंट ए ने अपने फोर रिजल्ट्स बताए, स्टूडेंट बी ने भी अपने बताए रिजल्ट्स, और स्टूडेंट सी ने भी अपने फोर रिजल्ट्स बताए, जिससे कि हमको ये पता चला student A is more accurate and more precise. Student B लेकिन प्रिसाइज था लेकिन एक्यूरेट नहीं था, जबकि स्टूडेंट सी ना तो एक्यूरेट है ना तो प्रिसाइज है। तो ये कैसे पता चला? तो ये जो एक्चुअल वैल्यू जो दी गई है, गिवन वैल्यू, एक्चुअल मास, उससे पता चला। तो देखिए, तो फर्स्ट स्टूडेंट के जो रिजल्ट्स थे, फोर रिजल्ट्स, उसमें जो टू रिजल्ट्स हैं वन एंड फोर, वो पूरी तरीके से एक्चुअल मास के इक्वल हैं, ठीक है, एक्चुअल मास के इक्वल रिजल्ट आए, तो यानी कि एक्यूरेट रिजल्ट आया, पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आया। और सेकंड और थर्ड में थोड़ा सा डिफरेंस है, माइन्यूट डिफरेंस, माइन्यूट डिफरेंस, यानी कि जो स्टूडेंट ए के जो रिजल्ट्स हैं वो एक्यूरेट रिजल्ट्स हैं, एक्यूरेट। और प्रिसाइज क्यों बोल रहे हैं इसको? प्रिसाइज इसलिए बोल रहे हैं, जो फोर रिजल्ट्स हैं, प्रिसीजन का मतलब है जो बार-बार हम लोग जो रिजल्ट्स करते हैं, जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट मिलते हैं, वो अगर आपस में क्लोज हों, आपस में एग्री हो रहे हो, तो वो प्रिसाइज वैल्यू होती है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं ये जो फोर रिजल्ट्स हैं स्टूडेंट ए के, वो आपस में एग्री कर रहे हैं, आपस में सिमिलर हैं, ठीक है। दो तो बिल्कुल एग्जैक्ट सिमिलर हैं, बाकी सेकंड और थर्ड माइन्यूट डिफरेंस है, यानी कि they obey degree of agreement, इसीलिए इसको बोलते हैं precise. Precise means degree of agreement, आपस में एग्री होने चाहिए।
और अगर ये रिजल्ट एक्चुअल ट्रू वैल्यू की क्लोज होंगी तो वो एक्यूरेसी बोलते हैं उसको। तो student A is both accurate and precise, यानी कि उसके जो रिजल्ट हैं एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट वो एक्यूरेट भी हैं और प्रिसाइज भी हैं। जबकि student B is more precise but not accurate, क्योंकि जो स्टूडेंट बी के जो चार रिजल्ट हैं, फोर रिजल्ट्स, वो एक्चुअल मास के इक्वल है नहीं, कोई भी एक्चुअल मास के इक्वल नहीं है या बहुत ही क्लोज हैं। लेकिन ये जो फोर रिजल्ट्स आए स्टूडेंट बी के, ये आपस में एग्री कर रहे हैं। ठीक है, स्टूडेंट बी ने कहा कि हमने सर चार बार एक्सपेरिमेंट किया और एक मतलब रिजल्ट बहुत ही क्लोज आ रहा है एक दूसरे से, इसका मतलब मेरा सही है, लेकिन वो सही एक्यूरेट नहीं बोला जाएगा, वो प्रिसाइज बोला जाएगा। यानी कि आप, आप अपने में एग्री कर रहे हो, लेकिन जो एक्चुअल मास है उसके क्लोज तो नहीं है। तो यानी student B is not accurate but it is precise. जबकि जो स्टूडेंट सी है, स्टूडेंट सी उसके जो रिजल्ट्स हैं ना तो एक्यूरेट है ना तो प्रिसाइज। तो इसमें कैसे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो रिजल्ट्स आ रहे हैं फोर, वो आपस में एग्री नहीं कर रहे हैं, आपस में बहुत क्लोज नहीं है, बहुत डिफरेंस ज़्यादा है। ठीक है, तो यानी कि अगर हम तीनों में कंपैरिजन करें तो जो स्टूडेंट सी है उनके जो रिजल्ट्स हैं वो आपस में एग्री नहीं कर रहे हैं, तो प्रिसाइज नहीं है, और इनके जो रिजल्ट्स हैं वो क्लोज भी नहीं है एक्चुअल मास के, इसलिए ये एक्यूरेट भी नहीं है। तो एक्यूरेसी का मतलब है mean experimental value minus true value, यानी कि difference between mean experimental value minus true value, this is called accuracy. जितना कम डिफरेंस होगा उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा, this is a simple accuracy. और प्रिसीजन का मतलब है डिग्री ऑफ एग्रीमेंट। अगर हम बार-बार रिपीटेडली एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंट करें और रिजल्ट हमारा ऑलमोस्ट सेम आता रहे तो उसको बोलते हैं डिग्री ऑफ एग्रीमेंट, प्रिसाइज। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि वो एक्यूरेट भी हो। ठीक है, तो इसको आप समझ सकते हैं डार्ट बोर्ड, एक, एक खेल होता है, एक स्पोर्ट होता है डार्ट बोर्ड, तो उसमें कॉन्सेंट्रिक रिंग्स होते हैं, तो जो बिल्कुल सेंटर पॉइंट में जो रिंग है, ठीक है, वो टारगेट, हिटिंग टारगेट होता है। अगर उसमें फोर बार हिट किया जाए तो सपोज फर्स्ट टाइम में, ठीक है, फर्स्ट फोर टारगेट जो है बिल्कुल सेंटर पे लग रहे हैं, सेंट्रल पे, ठीक है, लेकिन वो बहुत आपस में दूर है, जो स्पेस है there is a space between four dots, तो इसको बोला जाएगा accuracy but not precise. Accurate तो है क्योंकि सेंटर पे टारगेट हिट कर गए, लेकिन प्रिसाइज नहीं है क्योंकि वो जो फोर डॉट से दूर दूर है। लेकिन सेकेंड टाइम में हमारे पास फोर हिट्स की हमने, वो सेंटर पे नहीं लग के थोड़ा सा बाहर आ गए, और लेकिन जो फोर डॉट्स है बहुत ही क्लोज, एक दूसरे के फोर डॉट्स एक बिल्कुल क्लोज है, ठीक है, तो यानी कि इस केस में बोलेंगे more precise but not accurate. तो this is a simple ठीक है, explanation of precision and accuracy. तो ये हम लोग जनरली यूज करते हैं in a science, in a physics also. तो यहाँ पे हमको एक कंक्लूजन मिल रहा है, कोई भी मेजरमेंट है उसका रिजल्ट हमेशा एक नंबर के फॉर्म में होता है, उसको बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। इस फिजिकल क्वांटिटी में जो लास्ट डिजिट है वो हमेशा वेरी करेगा, वो होगा अनसर्टेन डिजिट, और बाकी के जो डिजिट्स हैं वो सर्टेन डिजिट होते हैं, वो फिक्स्ड होते हैं। ठीक है, सिर्फ लास्ट का डिजिट जो चेंज हो रहा है वो अनसर्टेन डिजिट होता है। तो इसको हम लोग बताते हैं in the form of significant figures. Total number of digits in measured physical quantity is called number of significant figures. तो ये जो सिग्निफिकेंट फिगर्स है ये हमको बताता है precision of the measured quantity. जो हम लोग मेजर्ड कर रहे हैं क्वांटिटी, उसका प्रिसीजन बताता है सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो इसके लिए एक एग्जांपल आप ले सकते हैं, जैसे कि एक पेंसिल है, उसकी लेंथ है 18 सेंटीमीटर। ओके, अब यहाँ पे 18 सेंटीमीटर है 1 8, तो इसमें 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे और यहाँ पे जो लास्ट डिजिट है 8 वो वेरी करेगी, वेरी कर सकती है, one value up and down, यानी कि यहाँ पे अनसर्टेनिटी हो जाएगी प्लस माइनस वन की, प्लस माइनस वन की, यानी कि 17 सेंटीमीटर से 19 सेंटीमीटर के बीच में इस पेंसिल की लेंथ होगी जो कि 18 सेंटीमीटर है। ठीक है, अब ये कैसे सिग्निफिकेंट फिगर प्रिसाइज यानी प्रिसीजन बताता है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 18 को हम लोग लिख सकते हैं 18.0, 18.0 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे अब जो लास्ट डिजिट है वो 0.0 हो गया, वो वेरी करेगा। तो यहाँ पे जो अनसर्टेनिटी हो जाएगी वो हो जाएगी plus minus point one, plus minus point one, यानी कि पहले कितनी थी प्लस माइनस वन और अब कितनी हो गई प्लस माइनस पॉइंट वन, कम हो गई अनसर्टेनिटी यानी प्रिसीजन, प्रिसाइज। ओके, तो यहाँ पे जो रेंज हो जाएगी 18.0 सेंटीमीटर के केस में वो हो जाएगी 17.9 से 18.1, और इस रेंज के बीच में करेक्ट वैल्यू होगी 18.0 सेंटीमीटर। इसी तरीके से अगर हम लोग 18 को 18.00 सेंटीमीटर लिखेंगे तो यहाँ पे 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स आ जाएंगे। 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स आने से अनसर्टेनिटी जो हो जाएगी वो प्लस माइनस पॉइंट ज़ीरो वन की हो जाएगी। ठीक है, और जो रेंज होगी इस अनसर्टेनिटी में, जो रेंज होगी पेंसिल की वो हो जाएगी 17.99 से 18.01, और इसके बीच में जो करेक्ट वैल्यू होगी पेंसिल की हो जाएगी 18.00 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि जो significant number of significant figures हैं वो प्रिसीजन को रेफर करते हैं किसी भी मेजर्ड क्वांटिटी के।
ठीक है, अगर सिग्निफिकेंट फिगर्स ज़्यादा होंगे तो जो मेजर्ड क्वांटिटी है वो प्रिसीजन की तरफ मूव करेगी। तो ये एक सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंस है, ठीक है, अबाउट सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो यहाँ पे हम लोग एक पॉइंट नोट करेंगे, सिग्निफिकेंट फिगर्स में डेसिमल पॉइंट को काउंट नहीं किया जाता है, तो ये हमको याद रखना है। और सिग्निफिकेंट फिगर्स फाइंड करने के कुछ रूल्स हैं। पहला रूल यही है कि जितने भी नॉन ज़ीरो डिजिट्स हैं वो होते हैं नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स। जैसे कि 146, तो यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। 15.61, तो यहाँ पे 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। 216.456, तो यहाँ पे 6 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। तो सेकेंड जो रूल है वो ये बोल रहा है कि अगर ज़ीरो लेफ्ट साइड प्लेस्ड है, लेफ्ट साइड अगर कोई भी ज़ीरो प्लेस्ड है तो वो कंसिडर नहीं करेंगे as a significant figure. For example 0.56, तो यहाँ पे 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। लेफ्ट साइड में जो ज़ीरो है उसको काउंट नहीं किया जा रहा है और डेसिमल पॉइंट को तो करते ही नहीं है, ठीक है। 0.056, तो यहाँ पे भी 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। 0.0056, तो यहाँ पे भी 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। सिमिलरली 0.00312, तो यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। थर्ड रूल ये बोलता है अगर zero right of the decimal point में है, यानी कि right of the decimal point पे कोई भी ज़ीरो प्लेस्ड है तो उसको कंसीडर करेंगे as a significant figure. For example जैसे कि हमने बोला 15.0, तो यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स हो जाएंगे। 71.00, तो यहाँ पे 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से डेसिमल पॉइंट के राइट साइड में जो भी ज़ीरोज़ होंगे, जितने भी होंगे, वो काउंट किए जाएंगे एज अ सिग्निफिकेंट फिगर्स। और लास्ट में फोर्थ पॉइंट ये है, अगर zero two non zero digits के बीच में तो उसको काउंट किया जाएगा एज अ सिग्निफिकेंट फिगर्स। जैसे कि 21.02, तो इसमें 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। ओके, 15.001, तो इसमें कितने होंगे? 15.001, तो यहाँ पे होंगे 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स। इस डिस्कशन से हमको ये कंक्लूज़न मिल रहा है, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जिसमें नॉन ज़ीरो डिजिट्स हों और नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बाद में more than one zeros present हो। फॉर एग्जाम्पल एक हम लोगों ने स्मॉल फिजिकल क्वांटिटी ले ली है 1300 सेंटीमीटर, तो इस केस में जो नंबर ऑफ ज़ीरोज़ हैं वो after two non zero digits के बाद प्लेस्ड हैं। तो इस केस में अगर हमको number of significant figures find करने होंगे तो वो अनसर्टेन होंगे।
ये जो फिजिकल क्वांटिटी है इसमें सिग्निफिकेंट फिगर टू भी हो सकते हैं, थ्री भी हो सकते हैं या फोर भी हो सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि मेजरमेंट कितना प्रिसाइज है, depend upon the precision of measurement. तो इस अनसर्टेनिटी को ख़त्म करने के लिए हम लोग जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं वेरी लार्ज या वेरी स्मॉल, यानी कि बहुत लार्ज क्वांटिटी या बहुत ही स्मॉल फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग जनरली एक्सप्रेस करते हैं इन एक्सपोनेंशियल नोटेशन। इसको हम लोग साइंटिफिक नोटेशन भी बोलते हैं, एक्सपोनेंशियल नोटेशन। तो इसको हम लोग जनरल लिख सकते हैं capital N into ten to power small N. यहाँ पे कैपिटल एन होता है अ नंबर जो कि एक सिंगल नॉन ज़ीरो डिजिट होता है to the left of decimal point, और जो एन है स्मॉल एन वो एक इंटीजर है। जैसे कि 1300 सेंटीमीटर को हम लोग एक्सपोनेंशियल नोटेशन में लिख सकते हैं, जो कि है 1.3 point three into ten to power three. तो यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में जो नॉन ज़ीरो डिजिट है वन, वो एक सिंगल नॉन ज़ीरो डिजिट है और उसके बाद एक डेसिमल पॉइंट है, ठीक है। और यहाँ पे जो टेन टू पावर एन है, एन यहाँ पे स्मॉल एन है three, that is a integer. तो यहाँ पे हम लोगों ने वन थ्री डबल जीरो सेंटीमीटर को साइंटिफिक नोटेशन में लिख दिया। अब जब हम लोगों ने साइंटिफिक नोटेशन में रिप्रेजेंट कर दिया तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं वो हम लोग एग्जैक्ट बता सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ टू सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे, यानी कि वन एंड थ्री जो नॉन ज़ीरो डिजिट्स हैं उन्हीं को कंसिडर करेंगे एज अ सिग्निफिकेंट फिगर। तो यहाँ पे significant figures are one and three, यानी कि there is only two significant figures, जिसकी वजह से मेजरमेंट भी प्रिसाइज हो जाएगा only up to two significant figures. तो यहाँ पे अगर हमको हमारे पास कोई फिजिकल क्वांटिटी है two point nine three five into ten power five, तो यहाँ पे कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे? यहाँ पे फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे। इसी तरीके से six point six two six into ten to power minus thirty four joule second, ये एक प्लैंक कांस्टेंट होता है, तो यहाँ पे फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स हमको देखने को मिल रहे हैं। एवोगैड्रो नंबर जैसे कि six point zero two into ten power twenty three, तो यहाँ पे थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स हमको मिलेंगे। तो यहाँ पे साइंटिफिक नोटेशन को यूज़ करके, एक्सपोनेंशियल नोटेशन को यूज़ करके हमारा जो रिजल्ट है वो प्रिसाइज हो जाता है up to less number of significant figures. Exponential notation में इंटीजर की वैल्यू टेन टू पावर एन, जो स्मॉल एन है, इंटीजर की वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है।
अगर डेसिमल पॉइंट को हम लोग लेफ्ट साइड शिफ्ट कर रहे हैं, लेफ्ट साइड जितने प्लेस लेफ्ट शिफ्ट करेंगे उतना ही यहाँ पे पॉजिटिव नंबर आ जाएगा, पॉजिटिव इंटीजर्स आ जाएंगे। सिमिलरली अगर डेसिमल पॉइंट को हम लोग राइट साइड शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, अगर यानी पोजीशंस हम लोग जितनी शिफ्ट करेंगे राइट साइड उतना ही यहाँ पे इंटीजर हो जाएगा नेगेटिव। तो इस तरीके से हम लोग कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को साइंटिफिक नोटेशन में एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल 140000 ग्राम, तो इसको आपको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है, एक्सपोनेंशियल नोटेशन में लिखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले चेक करिए डेसिमल पॉइंट कहाँ पे होगा, तो डेसिमल पॉइंट होगा राइट साइड में, यानी कि 140000.0। अब यहाँ पे जो डेसिमल पॉइंट है उसको हमको लेफ्ट साइड शिफ्ट करना है। कितने प्लेस तक शिफ्ट करेंगे लेफ्ट साइड, तो ये हम लोग 5 प्लेस शिफ्ट करेंगे लेफ्ट साइड। तो फाइव, फाइव टाइम शिफ्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे प्लस फाइव आ जाएगा, ten to power plus five, तो ये हो जाएगा one point four into ten to power five gram. तो this is a scientific notation of 140000 gram. Similarly 0.0093 centimetre को अगर साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है, अब यहाँ पे जो डेसिमल पॉइंट है वो है लेफ्ट साइड में, अब इसको हमको राइट साइड शिफ्ट करना है, यानी कि जो एक जो सिंगल नॉन जीरो डिजिट जो 9 है उसके बाद हमको पॉइंट लेके आना है। तो यहाँ पे हम लोग राइट साइड शिफ्ट करेंगे, कितने प्लेस शिफ्ट करना पड़ेगा, 3 टाइम्स। तो यहाँ पे थ्री, थ्री प्लेस शिफ्ट करेंगे डेसिमल पॉइंट को, तो यहाँ पे जो पावर हो जाएगी टेन टू पावर हो जाएगी माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा nine point three into ten to power minus three centimetre. Exponential notation के साथ साथ हम लोगों को सिग्निफिकेंट फिगर्स को कैसे राउंड ऑफ कर सकते हैं ये भी पता होना चाहिए। तो इस पे बेसिकली 3 पॉइंट्स हैं। फर्स्ट पॉइंट में अगर कोई भी सिग्निफिकेंट फिगर दिया हुआ है, उसका जो राइट साइड का डिजिट है उसको रिमूव करना है यानी राउंड ऑफ करना है, तो उसको हम लोग चेक करेंगे कि वो कितना है। अगर उसकी वैल्यू is greater than 5 है तब उससे पहले वाले नंबर की वैल्यू इंक्रीज कर देंगे बाई 1। जैसे कि फॉर एग्जांपल 1.386 ये एक सिग्निफिकेंट नंबर है। अगर हम लोगों को इसको अप टू 3 सिग्निफिकेंट नंबर बनाना है, यानी कि 3 नंबर्स को रिटेन करना है, जबकि जो राइट साइड है 6 इसको रिमूव करना है, राउंड ऑफ करना है। तो 6 अब देखेंगे it is greater than 5, तो हम लोग 6 से पहले जो नंबर है that is 8 उसको इंक्रीज कर देंगे बाई 1, तो रिजल्ट हो जाएगा 1.39। तो यहाँ पे 1.39 में 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स आ जाते हैं। वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में कितने सिग्निफिकेंट फिगर तक हम लोगों को राउंड ऑफ करना है, तो उसके अकॉर्डिंग ये पहला पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट ये है, अगर राइट साइड जो है राइट मोस्ट डिजिट जो है उसको हमको रिमूव करना है और वो अब लेस देन 5 है, तो इस केस में जो राइट मोस्ट डिजिट है उससे पहले नंबर में कोई चेंजेस नहीं आते हैं। फॉर एग्जाम्पल 4.33 4, तो यहाँ पे जो राइट मोस्ट डिजिट है 4, उसको रिमूव करना है, राउंड ऑफ करना है अप टू 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स। तो ये जो राइट मोस्ट डिजिट 4 है ये लेस देन 5 है, तो इससे पहले वाला जो नंबर 3 है उसको एज इट इज रखेंगे, तो हमारा रिजल्ट हो जाएगा 4.33। इसमें 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। इसके बाद अगर थर्ड पॉइंट ये है, अगर राइट मोस्ट डिजिट जिसको रिमूव करना है वो ना तो ग्रेटर देन 5 हो ना लेस देन 5, यानी कि वो सिंपली इक्वल टू 5 हो, यानी राइट मोस्ट डिजिट अगर हमारा 5 है और उसको रिमूव करना है, राउंड ऑफ करना है, तो उससे पहले जो भी नंबर है उसमें हम चेक करेंगे कि वो नंबर इवन है कि ऑड है। अगर वो नंबर यानी प्रीसीडिंग नंबर अगर इवन नंबर है तो उसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। अगर राइट मोस्ट डिजिट जो कि 5 है उससे प्रीसीडिंग नंबर अगर ऑड नंबर है तो उसमें हम लोग एक इंक्रीज कर देंगे, यानी इंक्रीज बाई 1 हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि 6.35, अब यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, अब हमको 2 सिग्निफिकेंट फिगर्स बनाना है, यानी हमको राउंड ऑफ करना है, तो राइट मोस्ट डिजिट है 5। अब यहाँ पे 5 is the right most digit, तो इससे पहला जो प्रीसीडिंग नंबर है उसको चेक करेंगे, तो 6.35 यानी कि 3 यहाँ पे ऑड है, तो ऑड के केस में हम लोग 1 इंक्रीज कर देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा 4, तो ये आंसर हो जाएगा 6.4। सिमिलरली अगर 6.25 है, 5 को रिमूव करना है तो इसका प्रीसीडिंग नंबर है 2, that is even, तो इवन के केस में कोई चेंजेस नहीं आएगा, तो आंसर हो जाएगा 6.2। Chemistry में हम लोग generally variety of chemical reactions पढ़ते हैं। जितने भी केमिकल रिएक्शंस हैं वो कोई ना कोई लॉ को ओबे करते हैं, यानी फॉलो करते हैं, तो उन लॉज को बोलते हैं लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। क्योंकि केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, रिएक्टेंट्स हमारे पास इनिशियली रिएक्टेंट्स होते हैं, वो आपस में रिएक्ट करते हैं और न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन होता है। यानी कि elements, atoms of different elements combine to form new compound, this is called a chemical reaction. तो यहाँ पे कोई भी केमिकल रिएक्शन अगर हो रहा है, पॉसिबल हो रहा है, तो क्यों हो रहा है? क्योंकि वो उन्होंने कुछ ना कुछ रूल्स फॉलो किए होंगे, लॉज फॉलो किए होंगे, तो इनको बोलते हैं लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, यानी कि कॉम्बिनेशन विथ केमिकल रिएक्शन। तो ऐसे जो लॉज हैं वो होते हैं law of conservation of mass, law of definite proportion और composition, law of multiple proportion, law of reciprocal proportion, Gay Lussac's law of gaseous volume and Avogadro law. तो ये जितने भी लॉज हैं ये केमिकल रिएक्शन को बढ़ाते हैं, ठीक है। कोई भी केमिकल रिएक्शन है वो इन सब लॉज को कहीं ना कहीं फॉलो कर रहे होंगे। तो इन सब लॉज के अकॉर्डिंग ये पाया गया हमारे चारों ओर जो भी मैटर है, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, सॉलिड, लिक्विड या गैस, तो उसमें कुछ डिस्क्रीट पार्टिकल्स होते हैं, स्मॉलेस्ट डिस्क्रीट पार्टिकल्स होते हैं, यानी कि matter is compose of smallest discrete particles, और इन डिस्क्रीट पार्टिकल्स को बोला गया एटम। तो जॉन डाल्टन ने इन डिस्क्रीट पार्टिकल्स को बोला एटम्स और अपने कुछ पोस्टुलेट्स बताए जिनको बोलते हैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। तो इसका पहला पोस्टुलेट है जो मैटर है, matter composed of smallest discrete particles called as atom. ये पहला पोस्टुलेट है। और इसमें मॉडिफिकेशन ये हुआ कि जो एटम है, atom exist only in a combined form, यानी कि atom can not exist in a free state. Atom कभी भी फ्री स्टेट में नहीं पाया जाता, वो हमेशा कंबाइंड फॉर्म में पाया जाता है। जैसे वाटर, वाटर में ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन के साथ बाउंडेड होता है कंबाइंड फॉर्म में। कभी भी हाइड्रोजन अकेला या ऑक्सीजन अकेला नहीं पाया जाएगा। अगर ऑक्सीजन के आसपास कहीं हाइड्रोजन होगा तो वाटर बना लेगा, यानी कंबाइंड फॉर्म में मिलेगा। कभी भी एटम फ्री स्टेट में नहीं पाया जाता। This is the first postulate of Dalton's atomic theory, ठीक है। इसी तरीके से डाल्टन्स का सेकेंड पॉइंट था, पोस्टुलेट था, वो है एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट। उसने पहले ये बोला स्टार्टिंग में, उसके बाद बहुत से, अ, डिस्कवरी हुई तो इनके जो पोस्टुलेट है वो बहुत से मॉडिफाइड किए गए। तो उनमें ये सेकंड पोस्टुलेट ये था स्टार्टिंग में, जो एटम्स हैं सेम एलिमेंट के, एलिमेंट सेम है लेकिन उसमें जो एटम्स हैं, तो स्टार्टिंग में ये बोला atoms of the same elements are identical in all respect. उन्होंने बोला कि एलिमेंट में कोई भी एलिमेंट है उसमें एटम्स जो होंगे वो हमेशा आइडेंटिकल होंगे इन ऑल रिस्पेक्ट, चाहे उसमें साइज देख लीजिए, मास देख लीजिए, ठीक है, और इवन केमिकल रिएक्शंस। तो वो पहले का ऑब्जर्वेशन था, लेकिन बाद में आइसोटोप्स की डिस्कवरी हुई। आइसोटोप्स क्या हैं? Isotopes are the atoms of same element which having different relative mass, यानी एलिमेंट सेम है लेकिन उनमें जो एटम्स पाए गए उनका mass, relative atomic mass different पाया गया। तो ऐसे एटम्स को बोलते हैं isotopes. Isotopes are the atoms of same element having different relative mass.
तो जैसे कार्बन, कार्बन में कई ऑब्जर्वेशन की डिस्कवरी हुई आइसोटोप्स की, कार्बन में आइसोटोप्स की डिस्कवरी हुई, आइसोटोप्स, ठीक है, कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14, यानी कि एलिमेंट है कार्बन, सेम एलिमेंट कार्बन है, लेकिन उसमें थ्री डिफरेंट एटम्स पाए गए, ठीक है। इन एटम्स में डिफरेंट मास पाया गया, जैसे कि कार्बन 12 में कितना मास, 12 एटॉमिक मास यूनिट AMU। ऐसे ही कार्बन 13 में पाया गया 13 एटॉमिक मास यूनिट AMU, और कार्बन 14 में पाया गया 14 atomic mass unit. So these are the isotopes of the carbon. तो जब आइसोटोप्स की डिस्कवरी हुई तो ये पोस्टुलेट को मॉडिफाई करना पड़ा। इसी तरीके से थर्ड पोस्टुलेट था कि एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट तो आइसोटोप्स, तो यहाँ पे atoms of different element, atoms of different elements are different in all respect. उन्होंने बोला कि अगर दो डिफरेंट एलिमेंट है तो उनमें जो एटम्स होंगे वो कभी भी आइडेंटिकल नहीं होंगे इन ऑल रिस्पेक्ट, चाहे उसका शेप देखिए या साइज देखिए या मास देखिए या केमिकल रिएक्शन देखिए। लेकिन डिस्कवरी हुई आइसोबार्स की। आइसोबार्स क्या हैं? Isobars are the atoms of different elements, ठीक है, atoms of different element having relative identical mass, यानी कि एलिमेंट्स डिफरेंट है, उनमें डिफरेंट एटम है, लेकिन उन दोनों एटम्स का सेम रिलेटिव मास है, यानी मास सेम है दोनों एटम्स का, लेकिन एलिमेंट डिफरेंट है, वो एटम्स डिफरेंट एलिमेंट्स को बिलोंग करते हैं, तो उनको बोलते हैं आइसोबार। तो ये भी पोस्टुलेट में मॉडिफिकेशन किया। इसके बाद एक और फोर्थ पोस्टुलेट ये था कि उन्होंने बोला कि जो एटम है वो डिवाइड नहीं किया जा सकता, इनडिविजिबल, एटम इज इनडिविजिबल, ठीक है। लेकिन फिर डिस्कवरी हुई, एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पाए गए। इलेक्ट्रॉन जे जे थॉम्सन ने डिस्कवर किया, ठीक है, फिर प्रोटॉन गोल्डस्टीन ने डिस्कवर किया, फिर जे जे थॉम्सन में ने उसकी स्टडी की इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है, और न्यूट्रॉन्स की चैडविक ने की डिस्कवरी। तो इस तरीके से ये पोस्टुलेट भी मॉडिफाई हुआ, यानी कि atoms is subdivided into fundamental particles, electrons, protons, neutrons. लेकिन अब इतनी डिस्कवरी हो चुकी है, इन फंडामेंटल पार्टिकल्स के अलावा भी बहुत से अदर पार्टिकल्स भी पाए गए हैं एटम्स में, ठीक है। तो ये पोस्टुलेट्स में काफ़ी मॉडिफिकेशन हो, अभी तक मॉडिफिकेशन हो रहा है, इतनी रिसर्च हो चुकी है, हो रही है, आगे भी होगी।
ओके, इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्टुलेट था वो ये था कि atom is indestructible, atom is indestructible यानी कि एटम ख़त्म नहीं हो सकता है, यानी कि ख़त्म नहीं हो सकता यानी कि वो बना ही नहीं होगा, यानी कि atom can neither be created not destroyed. ये डाल्टन की ऑब्जर्वेशन था, पोस्टुलेट था। लेकिन कौन आए? आइंस्टीन। आइंस्टीन ने एक फेमस आइंस्टीन इक्वेशन बनाई, E equals to M C square. तो उन्होंने ये बोला जो एटम का जो मास है, किसी भी एटम का जो मास है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो सकता है। ये आइंस्टीन इक्वेशन बताती है, E equals to M C square. तो इसका मतलब है जो एटम है वो डिस्ट्रिक्टेबल है इनके अकॉर्डिंग। लेकिन डाल्टन ने पहले बोला था indestructible, atom can neither be created not destroy, लेकिन ये मॉडिफाई किया गया। लेकिन जो आइंस्टीन का जो रिलेशन इक्वेशन है E equals to M C square, ये सिर्फ वैलिड किसके लिए है? न्यूक्लियर फिशन और न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शंस के लिए, यानी न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन में ही वैलिड है। ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन में अभी भी वैलिड क्या है? एटम इज इनडिस्ट्रक्टिबल। ठीक है, तो ये थोड़ा सा मॉडिफाई हुआ है। इसके बाद जो भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है उसमें जो सब यूनिट यानी कि जो यूनिट पार्टिकल है, सबसे छोटा पार्टिकल वो हमेशा एटम होता है, वो अभी तक चल, अभी तक हमको पता है, ठीक है, अभी भी ये वैलिड है। और लास्ट में डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में जो है, जो भी मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होगा, कंपाउंड का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, atoms of the different elements combine in a simple fixed whole number ratio, whole number ratio, ठीक है, यानी कि जो एटम्स है हमेशा कंबाइन होंगे in a whole number ratio, simplest whole number ratio में होंगे हमेशा, ठीक है, तो ये अभी भी वैलिड है। तो इस तरीके के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें एटम्स, डिफरेंट एटम्स हमेशा simplest fixed whole number ratio में होते हैं, तो उनको बोलते हैं स्टॉक्यूमेट्रिक कंपाउंड्स, स्टॉक्यूमेट्रिक कंपाउंड्स बोलते हैं इनको, जब fixed simple whole number ratio में होते हैं डिफरेंट एटम्स और वो जब कंबाइन होते हैं और कोई मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। इसी तरीके से बहुत से ऐसे कंपाउंड्स भी पाए गए जिसमें जो रेशियो है वो फिक्स नहीं मिला, फ्रैक्शन में मिला, तो उनको बोलते हैं नॉन स्टॉक्यूमेट्रिक कंपाउंड्स। तो इस तरीके से जॉन डाल्टन के जो पोस्टुलेट्स हैं बहुत मॉडिफाई हुए और प्रेजेंट टाइम में जो मॉडिफिकेशन है वो अभी हमने डिस्कस किया। डियर स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने से पहले हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन कर लेते हैं जो कि है रिलेटिव एटॉमिक मास।
किसी भी एलिमेंट का कोई भी एटम है, किसी भी एलिमेंट में जो एटम होता है उसका मास हम लोग डायरेक्टली मेज़र नहीं कर सकते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो एटम है बहुत ही स्मॉल होता है, एक्सट्रीमली स्मॉल होता है, डिस्क्रीट पार्टिकल, और उसमें जो वेट होता है बहुत ही लाइट वेट होता है, जिसकी वजह से हम लोग एटम के मास को डायरेक्टली मेज़र नहीं कर सकते, फाउंड नहीं कर सकते हैं। तो इनडायरेक्ट वे में हम लोग किसी भी एटम के मास को डिटरमाइन करते हैं, यानी कि किसी के रिलेटिव में, किसी के रेफरेंस में हम लोग एटम के मास को फाइंड करते हैं, डिटरमाइन करते हैं या मेज़र करते हैं। तो इसी को बोलते हैं रिलेटिव एटॉमिक मास। अब हम लोग रेफरेंस क्या लेते हैं, तो रेफरेंस यहाँ पे हम लोग लेते हैं कार्बन 12। कार्बन का आइसोटोप होता है कार्बन 12, तो उसको हम लोग रेफरेंस लेते हैं, रेफरेंस स्टैंडर्ड। तो कार्बन 12 का वन बाई ट्वेल्थ पार्ट, यानी कि जो कार्बन 12 है उसका एटॉमिक मास होता है 12। ठीक है, अब उसका जो one by twelfth part, one by twelfth part का मास कितना होगा, 1 होगा, 1 यूनिट होगा। ठीक है, तो हम लोग उसको रेफरेंस लेंगे one by twelfth mass of one atom of carbon 12। ठीक है, यानी कि रेफरेंस हम किसको ले रहे हैं, atom of one atom of carbon 12। अब वो जो वन एटम ऑफ कार्बन 12 है उसका वन बाई ट्वेल्थ पार्ट जो कि 1 यूनिट होगा, तो उसको हम लोग रेफरेंस ले रहे हैं 1 यूनिट। और जो 1 यूनिट यानी one by twelfth mass of one atom of carbon 12 उसको रेफरेंस ले रहे हैं, और उसके कंपैरिजन में हम लोग अदर एटम के मास को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, और जितना वो मल्टीपल टाइम्स हैवी होगा एटम, वही उस एटम का मास होगा, एटॉमिक मास होगा। तो उसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिव एटॉमिक मास। सिंपल है, एक बार फिर से समझ लीजिए। ठीक है, कोई भी एलिमेंट है, एनी एलिमेंट, उसमें जो एटम प्रेजेंट है उसका हमको मास फाइंड करना है। ठीक है, तो हम उसको क्या करेंगे, this is just a balance, जैसे तराजू होता है वही, तो उसको हम लोग एक तरफ रखेंगे और दूसरी तरफ हम लोग रेफरेंस रखेंगे। रेफरेंस क्या होता है, one by twelfth mass of one atom of carbon 12। ठीक है, वन बाई ट्वेल्थ पार्ट, तो क्या कितना यूनिट हो जाएगा, 1 यूनिट हो जाएगा। अब हम लोग 1 यूनिट ऑफ यानी कि one by twelfth mass of carbon 12 को कंपेयर करेंगे with the mass of unknown atom. अब ये जो अननोन एटम है इसका मास हमेशा ज़्यादा होगा, हैवी होगा, तो कितना टाइम हैवी होगा with one by twelfth mass of one atom of carbon 12, वही जो नंबर ऑफ टाइम्स है, वो जो नंबर आएगा नंबर ऑफ टाइम्स, उसी को हम लोग बोलते हैं रिलेटिव एटॉमिक मास। तो रिलेटिव एटॉमिक मास का फॉर्मूला क्या हो गया, Mass of one atom of any element upon one by twelfth mass of one atom of carbon 12. This is a simple relative atomic mass. और रिलेटिव एटॉमिक मास को हम लोग एटॉमिक मास यूनिट से डिफाइन करते हैं और या हम लोग आजकल उसको सिंपल you से रिप्रेजेंट करते हैं, that is called unified mass. Unified mass यानी कि one by twelfth mass of one atom of carbon 12। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी एटम के मास को डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है, किसके रिलेट, लेकिन हमको किसी के रिलेशन में करना पड़ेगा, किसी को रेफरेंस लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग कार्बन 12 यूज करते हैं, that is the isotope of carbon और one by twelfth part of carbon 12। Similarly अब देखिए, एटम हमेशा कंबाइंड फॉर्म में मिलेंगे, एटम कभी भी फ्री स्टेट में नहीं मिलते हैं, कंबाइंड फॉर्म में मिलते हैं, यानी कि मॉलिक्यूल के फॉर्म में मिलते हैं। तो हम लोग जनरली क्या करेंगे, फिर रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास फाइंड करेंगे, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास। तो रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास यानी कि किसी भी मॉलिक्यूल का मास फाइंड करने के लिए उसको भी हम इसी रेफरेंस से कंपेयर करेंगे, ठीक है। कोई भी मॉलिक्यूल है उसका मास फाइंड करना है तो उसके मास को कंपेयर करेंगे विद द रेफरेंस। रेफरेंस क्या है, one by twelfth, one by twelfth mass of one atom of carbon 12। अभी जो मास ऑफ मॉलिक्यूल है ये जितना नंबर ऑफ टाइम हैवियर होगा, नंबर ऑफ टाइम हैवियर होगा किससे, रेफरेंस से, वही जो नंबर ऑफ टाइम्स होगी, जो वैल्यू आएगी वही हो जाएगा रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास या सिंपल मॉलिक्यूलर वेट भी बोल सकते हैं। अब इसको भी हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एटॉमिक मास यूनिट। अब देखिए जो मॉलिक्यूल है उसमें कई एटम्स होंगे तो हम लोग उन एटम्स के वेट को ऐड कर देंगे, that is a, that is the atomic, uh, molecular weight, और इसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे यू से, यूनिफाइड मास। तो ये जो स्केल हो गई, ये एक स्टैंडर्ड स्केल हो गई, इसको बोलते हैं carbon 12 standard scale, carbon 12 standard scale. और इसी को हम लोग यूज करते हैं to determine mass of atom या मास ऑफ एनी मॉलिक्यूल। लेकिन एटम और मॉलिक्यूल का जो मास है अभी भी बहुत ही कम है, very very less, very very less. तो हम लोग को एक्चुअली फिजिकल वर्ल्ड में रहते हैं, हम लोग फिजिकल वर्ल्ड में रहते हैं, यानी कि हम लोग लैब में जाते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो हम लोग को बहुत ही प्रॉब्लम आ सकती है इस केस में अगर हम लोग बिल्कुल उन क्वांटिटीज़ को ले लेके चले जो कि बहुत ही कम है। तो इसलिए हम लोग अपने फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम जितने भी मास हैं, चाहे एटम का हो चाहे मॉलिक्यूल का हो, जो कि एटॉमिक मास यूनिट या यूनिफाइड मास से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसको सिंपली रिप्रेजेंट करते हैं ग्राम में।
अब ग्राम में हम लोगों ने रिप्रेजेंट किया, जैसे कि कोई भी एटम का मास हम लोगों ने फाइंड किया, ठीक है, कार्बन 12 स्टैंडर्ड स्केल से, फिर उस यूनिफाइड जो मास है उसको हम लोग ग्राम में कन्वर्ट, ग्राम में कन्वर्ट कर देंगे या हम लोग बोलेंगे ग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, वही नंबर ऑफ टाइम्स जो है उसको ग्राम में लिख देंगे। तो अब देखिए ग्राम में जब हम लोगों ने रिप्रेजेंट कर दिया तो वो जो ग्राम है वो एक फिजिकल क्वांटिटी होगी, हमको बिल्कुल दिखाई दे रहा है, ठीक है, बंडल एक तरीके से वो बंडल हो जाएगा, मास हो जाएगा। तो उसका जो मास है that is in gram, तो उसमें जो एटम्स होंगे उनमें जो एटम बहुत ही ज़्यादा होंगे, number of, large number of atoms is there. पहले हम लोग एक एटम की बात कर रहे थे, एक मॉलिक्यूल की बात कर रहे थे, लेकिन जैसे हम लोगों ने ग्राम में उसको कन्वर्ट कर दिया तो ग्राम में जो क्वांटिटी हो जाएगी वो बढ़ जाएगी, बहुत ही बढ़ जाएगी। अब उसके अंदर नंबर ऑफ, जैसे कि हमने बोला 12 ग्राम कार्बन, ठीक है, पहले हम लोग बोले थे 12 यूनिट, 12 यूनिट, अब हम लोग बोल रहे 12 ग्राम, तो 12 ग्राम में जो कार्बन 12 होंगे एटम्स वो बहुत ही ज़्यादा होंगे। कितने होंगे? वो एक फिक्स नंबर होता है 6.022 into ten to power twenty three atoms. और ये किसने बताया? ये एवोगैड्रो ने बताया था, इसीलिए इसको बोलते हैं एवोगैड्रो नंबर। तो ये फिक्स्ड होता है, ठीक है, तो यानी कि इसको बोलते हैं वन मोल, वन मोल। तो वन मोल में 6.022 into ten to power twenty three atoms होंगे और उसका जो मास होगा, टोटल मास, वो ग्राम एटॉमिक मास होगा। यानी कि अब हम लोग किस में वर्क करेंगे? ग्राम में। तो जो एटम होगा वो ग्राम एटॉमिक मास कहलाएगा, यानी कि मोल्स के टर्म्स में बोला जाएगा इसको, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल ही दिमाग में रखना है। जितने भी कैलकुलेशंस होते हैं हम लोग ग्राम एटॉमिक मास से रिप्रेजेंट करते हैं या ग्राम मॉलिक्यूलर मास से रिप्रेजेंट करते हैं। तो कोई भी एलिमेंट है उसका अगर एटॉमिक मास यूनिट गिवन है, यूनिफाइड मास गिवन है, तो उसको सिंपली कैलकुलेशन के पर्पज से ग्राम में कन्वर्ट कर देंगे। वो जो ग्राम है वो लार्ज क्वांटिटी है, उसमें नंबर ऑफ एटम बहुत ज़्यादा होंगे। कितने होंगे? 6.022 into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स होंगे, यानी कि मोल्स के टर्म्स में हम लोग लिखते हैं। और ये हमको किसने बताया? एवोगैड्रो ने बताया। इसीलिए इस, इस नंबर को, ये जो नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं, इसको एवोगैड्रो नंबर बोलते हैं।